नमस्कार दोस्तों, अभी आप देख रहे हैं Dainiklive news24। आइए नजर डालते हैं आज की बड़ी खबरों पे।
नोडल अधिकारी श्री अनिल गर्ग, प्रमुख सचिव, सिंचाई एवं जल संसाधन विभाग उत्तर प्रदेश द्वारा आज जाना गाँव स्थित कान्हा गौशाला का निरीक्षण किया गया। गौशाला निरीक्षण के दौरान उन्होंने यहां पर कितनी गायों की संख्या है के विषय में जानकारी की तो उपस्थित अधिकारियों द्वारा बताया गया कि वर्तमान में 2844 गाय है। इस पर उन्होंने गायों के खाने के विषय पर जानकारी की तो उन्हें अवगत कराया गया कि चारे की कोई समस्या नहीं है, यहां प्रतिदिन 22 कुंटल हरा चारा भी आता है तथा पीने के पानी की कोई समस्या नहीं है। 25 एकड़ भूमि में बने इस गौशाला में अलग अलग सेड बनाए गए हैं तथा ठंड से बचने के लिए अलाव की व्यवस्था भी अलग अलग जगह लगाई गई है और अन्य जगहों पर सेड की संख्या बढ़ाई जा रही है। इस गौशाला में अतिरिक्त 25 एकड़ भूमि में नैपियर घास तथा अन्य 25 एकड़ भूमि पर पौध रोपण का कार्य किया गया है। चारे पानी की कोई समस्या नहीं है। प्रमुख सचिव ने गाय के गोबर का क्या किया जा रहा है के विषय में जानकारी की तो उपस्थित अधिकारी द्वारा अवगत कराया गया कि स्मार्ट सिटी योजना के तहत सीएनजी प्लांट लगाया जाएंगी जिसके लिए कार्य किया जा रहा है। उन्होंने गाय के गोबर से लकड़ी व गाय मूत्र से फिनायल बनाने का प्लांट भी लगाने के लिए निर्देशित किया। निरीक्षण के दौरान जिलाधिकारी कानपुर नगर, मुख्य विकास अधिकारी कानपुर नगर, अपर जिलाधिकारी कानपुर नगर तथा जिला पशु चिकित्सा अधिकारी उपस्थित रहे। कानपुर से वाजिद खान की रिपोर्ट।